तो दोस्तों, अमेरिका और जापान के भी होश उड़ गए क्योंकि भारत के डीआरडीओ और एलएनटी ने मिलकर कुछ ऐसा बना दिया है जो कि इम्पॉसिबल था। दरअसल उन्होंने दुनिया का सबसे लाइटेस्ट टैंक बनाकर तैयार कर दिया है, वो भी सिर्फ़ 19 मंथ्स के अंदर। और ये देखकर पूरी दुनिया हिल चुकी है। चाइना बॉर्डर पर माउंटेन रीजन काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए भारतीय आर्मी को ऐसा टैंक चाहिए था जो कि काफ़ी ज़्यादा हल्का हो, कि वो काफ़ी आसानी से पहाड़ों पर चढ़ जाए। ये काम को डीआरडीओ और एलएनटी कंपनी ने पूरा कर दिखाया है। उन्होंने ना सिर्फ़ एक अच्छा टैंक बनाया, बल्कि इसे काफ़ी तेज़ी से भी बनाया। नाइनटीन मंथ्स के अंदर उन्होंने ये टैंक बनाया है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। जब एलएनटी के ऑफिशियल्स को ये पूछा गया कि उन्होंने ये टैंक आखिर इतनी जल्दी कैसे बनाकर तैयार किया है, इसका सीक्रेट क्या आज तक दुनिया में किसी ने भी इतनी जल्दी टैंक ऐसा बनाकर तैयार नहीं किया है। तो उन्होंने ऐसा बताया कि एलएनटी ने जो डीआरडीओ के साथ पार्टनरशिप की है, ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रही है उनके इस प्रोजेक्ट में, क्योंकि अगर ये दोनों ही इंडिविजुअली इस प्रोजेक्ट पर काम करते तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता, लेकिन क्योंकि इन्होंने पार्टनरशिप कर ली तो काफ़ी सारा वर्क दो हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया और काम काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से हो पाया। अभी जो इन्होंने ये टैंक बनाया इसकी टेस्टिंग की जा रही है, ये अपने ट्रायल रन वाले स्टेज पर है। तो दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि एलएनटी ने इसी तरह का काम भारत के पहले बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट में भी किया था। जब बुलेट ट्रेन कॉरिडोर को बनाने में काफ़ी ज़्यादा डिले हो रहा था तो उन्होंने जापान के साथ पार्टनरशिप करके काफ़ी ज़्यादा हैवी मशीनों को जापान से भारत में इंपोर्ट किया, जिसकी वजह से बुलेट ट्रेन कॉरिडोर का जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो काफ़ी ज़्यादा तेज हो गया। भारत में अब तक जो टैंक में इंजन इस्तेमाल होते थे उसे जर्मनी से इम्पोर्ट किया जाता था, लेकिन अब क्योंकि जर्मनी ने पाँच साल तक भारत को इंजन देने से मना कर दिया है तो गवर्नमेंट अब इसके अल्टरनेटिव ढूंढ रही है। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि इससे भारतीय कंपनियों को मौका मिलेगा इस तरह के प्रोजेक्ट्स में शामिल होने के लिए। और एलएनटी कंपनी और डीआरडीओ ने ये जो टैंक बनाया ये तो एक बस फ़र्स्ट स्टेप है। सिर्फ़ ये जो एक टैंक है, इसे बनाने के लिए हज़ार से भी ज़्यादा छोटी छोटी कंपनियों ने पार्टिसिपेट किया इस प्रोजेक्ट में। फिर चाहे वो टैंक्स के पार्ट सप्लाई करने की बात हो या फिर कुछ छोटी मोटी मैन्युफैक्चरिंग की, एक अकेला टैंक भारतीय defence इंडस्ट्री को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर रहा है defence इक्विपमेंट के मैन्युफैक्चरिंग में। तो दोस्तों, दुनिया के सबसे लाइटेस्ट टैंक के ऊपर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।